Hello guys, good morning, नमस्कार, जय Shri Ram. Welcome back to my channel Black Beast. This is Akhilesh and you are watching your channel Black Beast. So today we are going to discuss about myth and fact about Bhotia dog. Basically आज हम बात करने वाले हैं BhotiyaDog के बारे में मिथ एंड फैक्ट बेस पर। अगर आप लोग गांव में रहते हो या पहाड़ों में रहते हो तो आप लोगों ने ज़रूर देखा होगा या सुना होगा कि कुछ लोग किस तरीके से पप की क्वालिटी को चेकआउट करते हैं। कुछ लोग छोटे से पप को कान से पकड़कर हवा में पूरा ऊपर उठा लेते हैं और दो से पाँच मिनट तक उसे हवा में होल्ड कर लेते हैं और फिर अगर पप दर्द से चिल्लाता है या आवाज़ करता है तो उसे मानते हैं कि पप अच्छा नहीं है और बड़ा होकर अच्छा डॉग नहीं बनेगा। और अगर पप बिल्कुल शांत रहता है और कोई आवाज़ नहीं निकालता है तो लोगों का मानना होता है कि यह पप बहुत ही अच्छा है और आगे जाकर एक अच्छा पप, अच्छा डॉग तैयार होगा। लेकिन इस तरीके से कान खींचकर उठाने से उन्हें भी दर्द होता है और छोटे से पप को अगर आप कान खींचकर इस तरीके से उठाते हो और होल्ड कर लेते हो हवा में तो उसके कानों में प्रॉब्लम भी हो सकती है। और कुछ जगह लोग कान खींचकर चेकआउट करते हैं और कुछ और कुछ जगह पर लोग पप के बाहर से, बाहर की जो पीठ की तरफ से उसकी स्किन होती है उसे खींचकर हवा में होल्ड कर लेते हैं और फिर क्वालिटी को चेक करते हैं और फिर मानते हैं कि अगर पप चुपचाप है तो वो अच्छा पप है और अगर चिल्लाता है तो वो अच्छी क्वालिटी नहीं है। तो ऐसा करना बिल्कुल भी अच्छा नहीं है और ये बिल्कुल देखने में भी गलत लगता है। तो अब हम बात करते हैं इस बारे में फैक्ट और रियलिटीज़ की कि आखिर क्या सच्चाई है इस बात के पीछे। तो अब देखिए, कोई भी इंसान हो या कोई भी जानवर हो, हर किसी का अपना इंडिविजुअल नेचर होता है, हर किसी का अपना बिहेवियर होता है स्टार्टिंग से ही। तो दो टाइप के लोग होते हैं और दो टाइप के जानवर होते हैं, हर किसी का अपना इंडिविजुअल बिहेवियर होता है। तो ये दो टाइप के बिहेवियर होते हैं, एक होता है Submissive बिहेवियर और एक होता है डोमिनेंस बिहेवियर। तो Submissive बिहेवियर में क्या होता है कि जो Submissive बिहेवियर के लोग होते हैं या डॉग होते हैं, बेसिकली हम we are talking about dog, so submissive behaviour के जो डॉग होते हैं ये बिल्कुल शांत रहते हैं। नॉर्मली ये दूसरे का ऑर्डर कमांड फॉलो कर लेते हैं और हर किसी की बातें सुन लेते हैं, मान लेते हैं। सिंपल सी वर्डिंग में जो सहनशील डॉग होते हैं या सहनशील प्रवृत्ति के लोग होते हैं, जिनमें सहन करने की प्रवृत्ति होती है और पेन टॉलरेंस काफ़ी अच्छा होता है, ऐसे डॉग, ऐसे जानवर जिनमें दर्द सहने की अच्छी कैपेसिटी होती है और Submissive नेचर की वजह से ये डॉग दूसरे लोगों का या अपने ऑनर की बात जल्दी से मान लेते हैं। इस टाइप के जानवरों को या इस टाइप के डॉग को ट्रेन करना काफ़ी आसान होता है। अब सेकंड बिहेवियर होता है Dominant का, डोमिनेंसी का। तो ऐसे जानवर, ऐसे डॉग जो खुद की मर्ज़ी के मालिक होते हैं, इस वजह के डॉग या इस वजह के जो जानवर या इंसान जो भी हो, ये इंडिपेंडेंट और बॉसी नेचर के होते हैं। ये हर किसी को Dominant करते हैं।
और ये Submissive नेचर के बिल्कुल अपोजिट होते हैं। ये किसी की बातें ना मानना, बातें ना सुनना, ऑर्डर फॉलो ना करना और पेन टॉलरेंस इनमें काफ़ी कम होता है। इस टाइप के डॉग काफ़ी ज़िद्दी स्वभाव के होते हैं और इनकी फाइटिंग स्किल काफ़ी अच्छी होती है और बेसिकली ये अपनी डोमिनेंसी शो करते हैं और डोमिनेंस शो करने के लिए Independent Dog होते हैं, Dominant Dog होते हैं, तो हर जगह ये फाइटिंग करते हैं। तो इस टाइप के डॉग्स जो Dominant Dog होते हैं तो इन्हें ट्रेन करना Submissive डॉग के कंपैरिजन में काफ़ी मुश्किल होता है। इन्हें भी आप अच्छे से ट्रेन कर सकते हो, लेकिन इन्हें ट्रेन करने के लिए आपको काफ़ी ज़्यादा एफर्ट डालना पड़ता है। अब क्या है रियलिटी इस बात के पीछे, तो बेसिकली जो Submissive नेचर के डॉग होते हैं उनके Submissive नेचर के डॉग को ट्रेन करना काफ़ी आसान होता है। ये आराम से ट्रेन हो जाते हैं और कमांड फॉलो कर लेते हैं। लेकिन Dominant Dog को ट्रेन करना काफ़ी मुश्किल होता है। ये अपनी मर्ज़ी के चलते हैं। आपने देखा होगा कि जब भी आप इन्हें वॉकिंग करते हो, Dominant Dog हमेशा आपको खींचते हुए चलेगा और जो Submissive डॉग होते हैं वो बिल्कुल आप लीश हल्का सा आपको लीश को पकड़ना होता है और ये आराम से आपके पीछे पीछे चलते हैं। तो यही डिफरेंस आ जाते हैं इन डॉग्स में और वैसे Submissive डॉग आराम से जल्दी से सीख भी लेते हैं। तो यही रियलिटी है। हाँ, मतलब ये कान खींचकर इसमें चेकआउट होता है। पुराने लोग इस तरीके से पप को ही चेकआउट करते थे कान को खींचकर, लेकिन अब ये थोड़ा देखने में गंदा भी लगता है और पप को भी दर्द होता है। तो बेसिकली सही तरीका क्या है, किस तरीके से आप पप की क्वालिटी को चेकआउट कर सकते हैं। आप पप को बिल्कुल हवा में आगे पैरों के जिस तरीके से ये फ़ोटो में दिखाया गया है, इस तरीके से आप ज़मीन से पप को उठाओ, इसमें पप को भी प्रॉब्लम नहीं होगी, पप को भी दर्द नहीं होगा और आपकी इसके बिहेवियर का आप चेकआउट कर सकते हो। पप को आराम से हवा में उठाइए, कुछ टाइम तक दो से पाँच मिनट इसे हवा में होल्ड कीजिए और अगर पप बिल्कुल शांत रहता है, चिल्लाता नहीं है और बुदबुदाता नहीं है, आई I mean mean, अगर बिल्कुल शांत तरीके से खड़ा रहता है आपके हाथों में, तो ये Submissive नेचर के डॉग की पहचान होती है। और अगर ये पप, अगर आप इसे हवा में होल्ड करते हो और अगर ये पप चिल्लाता है या बुदबुदाता है या अपने आप को छुड़ाने की कोशिश करता है, तो it's mean ये Submissive डॉग नहीं है, ये डोमिनेंसी शो कर रहा है आपके पास और अपने आप को ये छुड़ाने की कोशिश करता है और भागने की कोशिश करता है या चिल्लाता है, बुदबुदाता है, तो इसका मतलब ये है कि ये Dominant Dog है और इन्हें ट्रेन करना, आपको ट्रेन करने के लिए आपको ज़्यादा एफर्ट डालने होंगे। सेकंड तरीका है इसको चेक करने का, इनके नेचर को। आप आपको नॉर्मली पकड़ कर इसे हाथ से हल्का सा ज़मीन की तरफ पीठ के बल लिटा दो और इसे नीचे ज़मीन पर आराम से लिटा दो और हल्का सा हाथ से इसे सपोर्ट कीजिए इसके पेट के बल। और अगर पप बिल्कुल शांति से अपने आप लेट जाता है, छटपटाता नहीं है और या उठने उठने की कोशिश नहीं करता है, तो मतलब आपके नॉर्मली हल्का सा पुश करने पे आराम से लेट जाता है और शांति से लेट जाता है, तो इसका मतलब ये कि Submissive नेचर का डॉग है, बाद में भी ये Submissive नेचर का ही बनेगा। और अगर ये भागने की कोशिश करता है, छुड़ाने की कोशिश करता है, इसका मतलब है ये Dominant Dog है, इन्हें ट्रेन करने में थोड़ा एफर्ट डालना होगा। तो बस यही रियलिटी है, Submissive डॉग ज़्यादा आसानी से ट्रेन हो जाते हैं, इसलिए और Dominant डॉग को ट्रेन करना थोड़ा मुश्किल होता है। तो बाकी इसमें कोई ब्रीड तो सेम क्वालिटी सेम होती है। तो यही है पुराने लोगों का मानना था कि, और उनका तरीका था ये पुराने लोग खींच कर, कान खींच कर उसे चेकआउट करते थे। लेकिन रियलिटी यही है, इससे पता चलता है कि डॉग के बिहेवियर का Submissive और Dominant का, Submissive डॉग ट्रेन करने में आसान होते हैं। अब हम सेकंड चीज़ के बारे में बात करते हैं कि सेकंड मिथ क्या है BhotiyaDog के बारे में। बेसिकली सेकंड मिथ है ये जैसे होते हैं 20, 21 और 22 के नाखून वाले डॉग। कुछ लोगों का मानना है कि जो डॉग जिनके पास 20 नाखून होते हैं, 21 नाखून, 22 नाखून वाले डॉग बहुत ही अच्छे और बहुत ही ख़तरनाक होते हैं। और काफ़ी लोग 20, 21, 22 नाखून के डॉग को काफ़ी केवल इसके नाखून की वजह से काफ़ी ज़्यादा प्राइस की डिमांड कर लेते हैं और कुछ लोग आसानी से 21 22 के नाखून वाले डॉग्स को ज़्यादा प्राइस दे भी देते हैं। अब आ, बात करते हैं कि क्या रियलिटी है, क्या फैक्ट है नाखून के बारे में। चलिए स्टार्ट करते हैं। इसमें देखो ये डॉग्स के नॉर्मली कितने नेल्स होते हैं बेसिकली, और नॉर्मली डॉग में होते हैं 18 नेल्स। इसके फ्रंट लेग्स में होते हैं फाइव फाइव और बैक साइड के रियर लेग्स में होते हैं फोर फोर नेल्स। तो ये टोटल 18 नाखून होते हैं डॉग्स के। और एक्स्ट्रा नेल्स होने के पीछे क्या रीज़न है? इसके अलावा कुछ नॉर्मली डॉग में 18 नाखून होते हैं और कुछ डॉग में 20 से 21, 22, 23 नाखून भी देखने को मिल जाते हैं और ये इनके जेनेटिक ही होते हैं। आपने नोटिस किया होगा कि कुछ डॉग के पॉज के ऊपर एक्स्ट्रा नेल्स देखने को मिलते हैं, कुछ तो टाइटली अटैच होते हैं और कुछ केवल लूजली फ्लॉपी टाइप में अटैच होते हैं। इन एक्स्ट्रा नेल्स को कहा जाता है ड्यू क्लॉज। बेसिकली ये वे अतिरिक्त नाखून जो डॉग्स के पॉज में होते हैं और ग्राउंड में टच नहीं हो पाते हैं, उन डॉग्स को ड्यू क्लॉज बोला जाता है। अब ड्यू क्लॉज नॉर्मली तो बिल्लियों में या टाइगर में ये इनकी हेल्प करते हैं इनके ट्रीज़ में क्लाइंब करने के लिए। अब बेसिकली डॉग्स में भी ये देखने को मिलता है और ये ज़्यादातर आपको देखने में मिलेगा माउंटेन डॉग ब्रीड में, जैसे कि Bhotia dog, tibetanmastiff, husky, great Pyrenees, Saint Bernard. और ड्यूक्लेस डॉग्स को ड्यूक्लेस ड्यूक्लॉज होने का फ़ायदा क्या है? बेसिकली ड्यूक्लॉज डॉग्स को स्लिपरी सरफेस में रनिंग करने में हेल्प करते हैं। जैसे स्लिपरी सरफेस में जो ये ड्यूक्लॉज की मदद से ये थोड़ा अपनी ग्रिप पकड़ लेते हैं डॉग। और बेसिकली माउंटेन डॉग में ड्यूक्लॉज होने का ये एक मेन रीज़न है कि जब भी पहाड़ों में स्नोफॉल होता है तो स्नो में रनिंग के टाइम पे ड्यूक्लॉज अच्छी ग्रिप पकड़ने के लिए डॉग को हेल्प करते हैं। और बेसिकली इसका रीज़न यही है कि माउंटेन डॉग ब्रीड में इसलिए ड्यूक्लॉज होते हैं कि ये जब बरसात होती है, बर्फ़ पड़ जाती है तो काफ़ी स्लिपरी फ्लोर हो जाता है और वहाँ चलने में डॉग को दिक्कत होती है, तो ये ड्यूक्लॉज की वजह से ये इनकी अच्छी ग्रिप हो जाती है और ग्रिप पकड़ने की वजह से चलने में काम करते हैं।
तो इसके अलावा ड्यूक्लॉज के काफ़ी नुकसान भी होते हैं डॉग्स को। जैसे कुछ ड्यूक्लॉज पॉज में, डॉग के पॉज में काफ़ी टाइटली अटैच होते हैं तो इनमें कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, लेकिन कुछ ड्यूक्लॉज काफ़ी लूज़ और काफ़ी फ्लॉपी टाइप के होते हैं जो रनिंग के टाइम कहीं भी रफ सरफेस पर या झाड़ू में फंसकर टूट जाते हैं और डॉग को काफ़ी ब्लीडिंग होती है और काफ़ी इंजरी हो जाती है। सेकंड है ड्यूक्लॉज, जब ये बड़े हो जाते हैं तो ये जो एक्स्ट्रा नाखून होते हैं तो ये मोस्टली घूम घूम कर राउंड होकर पूरे डॉग्स के पॉज के अंदर ही घुस जाते हैं, जो डॉग्स के पॉज में काफ़ी इंजरी कर देते हैं और काफ़ी पेनफुल होता है ये सब डॉग के लिए। तो अगर आपके डॉग्स के भी एक्स्ट्रा नाखून हैं या आपके पास भी 20, 21, 22 नाखून वाले डॉग्स हैं तो इनका आपको प्रॉपर ध्यान रखना होता है और टाइम टू टाइम इन्हें ट्रिम करना बहुत ही ज़रूरी होता है। अगर आप इन पर ध्यान नहीं देते हो या इन्हें ट्रिम नहीं करते हो तो ये नेल्स डॉग को ही इंजर्ड कर देते हैं। और बेसिकली इसमें ऐसा कोई फ़ायदा नहीं है कि 21-22 नाखून वाले डॉग बहुत ही अच्छे होते हैं, बहुत ही ख़तरनाक होते हैं कि जो आपको 21-22 नाखून वाले डॉग का एक्स्ट्रा वेट करना पड़े। काफ़ी लोग अब ड्यूक्लॉज की वजह से डॉक्टर भी ये सब डॉक्टर भी काफ़ी यही एडवाइस देते हैं कि ड्यूक्लॉज को हटाने की एडवाइस देते हैं, क्योंकि ये ड्यूक्लॉज से बेसिकली I have also dog, तो उसमें भी ड्यूक्लॉज हैं, वो बेसिकली वो है 22 नेल्स का, और मुझे काफ़ी इसमें प्रॉब्लम आती है। अगर आप इन्हें 2 से 3 महीने के अंदर प्रॉपर इन्हें ट्रिम नहीं करते हो तो ये नेल्स घूम कर डॉग के अंदर ही मांस में चले जाते हैं और उसे काफ़ी इन्फेक्ट कर देते हैं, इंजर कर देते हैं। सो ये अगर आपके डॉग के भी ड्यूक्लॉज हैं तो आपको ये ट्रिम करना बहुत ज़रूरी है, अदरवाइज़ और ऐसा कोई फ़ायदा नहीं है ड्यूक्लॉज 21 या 22 नाखून के डॉग होने का। तो now thank you so much for watching this video. So if you like the video so please make sure to subscribe channel also. So thank you so much. जय श्री राम।